Good morning students, how are you all? I hope you all are fine and also paying attention towards your studies. Today we are going to start unit 9, poem. Poem का नाम क्या है बेटा? Don't tell, यानि किसी को बताना मत. चलो, अब हम स्टार्ट करते हैं. There are lots of things they won't let me do. I am not big enough yet, they say. अब ये जो boy है, ये अपने बारे में बता रहा है, poem के तुरू, कि ऐसी बहुत सारी चीज़े हैं, मुझे कोई बताता नहीं है और नाहीं कुछ करने देता है. क्यूं? क्यूंकि उनके parents को लगता है कि मैं अभी ज्यादा बड़ा नहीं हुआ हूँ, मैं छोटा हूँ. So, I patiently wait till I am all grown up. तो मैं क्या कर रहा हूँ? कि मैं चुपचा वेट कर रहा हूँ कब कि जब मैं अच्छे से बड़ा हो जाऊं. And I will show them all one day. और एक दिन में उनको सारी चीज़ें जो वो मुझे मना करते हैं, वो उनको करके बताऊंगा. ठीक है? First two paragraph में क्या है? कि ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो वो करना चाहता है, लेकिन उसके parents उसको नहीं करने दे रहें. क्यों? क्योंकि उनके parents को लगता है कि वो अभी बहुत छोटा है, लेकिन जब मैं grown up यानी बड़ा हो जाऊंगा, तब मैं उनको बहुत सारी चीज़ें जो उसके mind में हैं, वो करके दिखाऊंगा, एक दिन ऐसा जरूर होगा. आपके parents भी आपको बोलते होंगे न, अभी आप छोटे हो, ये काम मत करो, इसी तरह से इस boy के पम्मी, देखो, पिक में भी दिख रहा है, वो उसे मना कर रही है. I could show them now, if they give me the chance, there are things I could do if I tried, अब वो बोल रहा है कि मैं तो उन्हें अभी करके दिखा दूं कि मैं क्या कर सकता हूं, अगर वो मुझे एक चांस दे, ऐसे बहुत काम है जो मैं कर सकता हूं. But nobody knows, लेकिन किसी को पता नहीं है, no, nobody knows that I am really a giant inside, लेकिन किसी को पता नहीं है, अंदर से मैं बहुत strong हूं, देखो, दिख रहा है नहीं यहां पे, ये बात किसी को भी पता नहीं है, ऐसा कौन बोल रहा है, ये छोटा boy बोल रहा है, ठीके बिटा, अब इस पोयम में हमने क्य सिखा है, कि बच्ची के parents उसको बहुत सारी चीजें करने के लिए मना करते हैं, तो वो वेट कर रहा है, कि जिस दिन मैं बड़ा हो जाऊंगा, मैं सब कुछ करके बता दूंगा उनको, और अब भी भी अगर chance देद मुझे वो, तो भी मैं सब कुछ कर सकता हूं, उन्हें प देखना और पोयम की reading करना, ओके, थैंक यू, have a nice day.